आज की इस नसरी में फ्लावरिंग प्लांट की बहुती ज़्यादा डिफरेंट वारेटिट देखने को मिलेगी जो कि आप बाय का सकते हैं जस्ट फॉम 30 रुपीज इंडो प्लांट मिल जाते हैं 30 रुपीज से सकुलन्ट मिल जाते हैं 50 रुपीज से चलिए तो विजिट करते इस नसरी को So friends, आज मैं अजय नसरी में अजय नसरी का एक जस्ट ओवर्विव में आपको दिखा देता हूँ जिससे कि आपको पता चलेगा कि अजय नसरी कैसी है अजय नसरी में आपको फ्लावरिंग प्लांट का बहुती प्यारा सा कलेक्शन देखने को मिलता है इनके पास में पर्मनन्ट, सीजनल, सभी प्रकार के फ्लावरिंग प्लांट मिल जाते हैं जो कि आप बाय कर सकते हो जस्ट फॉम 30 रुपीज शेवन्ती प्लांट की कुछ बहुती प्यारी सी वराइटीज है इनके पास में ये डबल कलर वारी बहुती प्यारी लग रही है अगर आपको बड़े होने वाले इंडो प्लांट सीए तो वो भी इनके पास में मिल जाते हैं जोकि बहुती ज्द ही जयदा अफोर्ड एबल प्राइज में आप इनज्क यहां से बाय करते हो बाकि जो नॉर्मल वाले इंडो प्लांट से है वो आप यहां से बाय कर सकते हो जस्ट फॉम 30 रुपीज इंडो प्लांट के साथ-साथ इनके पास में आपको सकुलन प्लांट की बहुती प्यारी सी वराइटीज देखने को मिल जाती है जो कि आप बाय कर सकते हो जस्ट प्रॉम 50 रुपीज सकुलेंट के प्लांट 50 रूपीज में आपको all over Mumbai में शायदी कहीं पे मिलेगे उसी के साथ में इनके पास में कैक्टस प्लांट भी है प्लांट लगाने के लिए इनके पास में सिर्यमी के पॉट्स का भी बहुत ही प्यारा सा कलेक्षन है उसी के साथ में आपको plastic के pots भी मिल जाते हैं इनके पास में टेरोखवेटर में बहुत सारे different varieties हैं इनके पास में उसी के साथ में इनके पास में मटका भी मिल जाता है यह जो nursery है यह भांडूप railway station से walkable distance पे यहाँ पे भांडूप railway station है और nursery के लिए हमें इस site जाना होगा इन nursery के owner है इनका नाम है अजय इनी के उपर में nursery का नाम रखा हुआ है अजय nursery और इनका जो mobile number है वो मैंने share कर दिया है और इनके जो nursery है उसका address भी मैंने आपके साथ में share कर दिया है अगर आपको इनके आका plant का collection पसंद आया और आपको buy करने plants तो आप इनके नसरी को देए गए address पे विजिट कर सकते हो otherwise इनके mobile number पे भी contact कर सकते हो चलिए तो start कते flowering plants है शेवन्ती plant की कुछ बहुती प्यार रिसी वराइटीज लाईए इनोंने ये double color वाली तो दिखने में बहुती unique दिख रही है और अगर आप bag में buy करते हो तो आपको मिलेगा 30 रुपीज में अगर pot में buy करोगे तो आपको मिलेगा 70 रुपीज में इसमें भी बहुत सारी different colors है इनके पास में शेवन्ती प्लांट को winter में और late summer तक के बहुती बढ़िया सा flowering होता है इस प्लांट को red color के छोटे से flowers आते हैं इसे baby sun rose प्लांट कहा जा रहा है जो कि एक प्लांट आपको मिल जाता है 30 रुपीज में कलवन्चू के plants भी इनके पास में जो कि एक बहुती बढ़िया सा permanent flowering plant है कम light वाले एरे में रहे के भी बहुती बढ़िया सा आपको flowering देगा ये एक plant जो है वो आपको मिलता है 80 रुपीज में वो भी pot के साथ में बहुती अच्छी सी deal लेगे ये यूफोबिया plant की variety है ये भी plant आपको 80 रुपीज में मिलेगा वो भी pot के साथ में ये भी एक permanent flowering plant है छोटे छोटे बहुती बढ़िया से इसको red color के flowers आते रहते बारो मैने आपको flowers मिलेंगे ये जो plant है ये मदू कामनी plant की variety है जो कि एक bonsai variety है आपको मिलेगी 550 रुपीज में ये एक flowering plant होने के साथ साथ एक fragrance flowering plant भी है इस plant में बहुत बढ़िया सा flowering होने वाला है आप देख सकते हो ये जो ceramic का pot है आपको मिलेगा 100 रुपीज में ceramic के pot में succulent plant को डाल दीजे तो इन दोनों का combination दिखने में बहुत ही प्यारा दिखता है अगर आपको blue color का pot पसंद नहीं आया तो इनके पास में आपको white color वाला pot भी मिल जाता है ये देखिए ceramic pot and succulent plant का अगर आप यहां से combination buy करते हो तो आपको मिलेगा just in 150 रुपीज बहुत जगे पर आपने देखा होगा कि only succulent plant की 150 to 200 के rain में मिलता है 150 रुपीज में ये एक बहुती बढ़िया सा gift है plant के साथ में आप ceramic pot में उनको plant दे रहे हो इनके पास में आपको succulent plant मिल जाते हैं वो भी pot के साथ में just in 50 रुपीज indoor plant आपको मिलेगा 30 रुपीज में spider plant aloe vera के plants भी इनके पास में जो कि आप same rate में buy कर सकते हो आज से tulsi की plants यहां पे आपको 10 रुपीज में मिल जाते हैं रोस के plants भी इनके पास में जो कि एक plant आप buy कर सकते हो 50 रुपीज में बहुत सारे different colors में इनके पास में आवलेबल है रोस plant के कुछ बहुती अच्छी सी quality आपको देखने को मिलते हैं जैसे कि यह देखिए एक ही plant है और कितना सारा flowering हो आई इसे ऐसे रोस के plants शायद ही आपको कहीं पर मिलेगे रोस के plant के साथ साथ आपको बालसम प्लांट की भी varieties यहाँ पर देखने को मिलती है जो एसे प्लांट जो कि कम लाइक वाले इरह में रह के भी आपको बहुती बड़ी ऐसा flowering देता है बालसम में भी इनके पास में बहुत सारे different colors available है जो भी आपको पसंद आता है आप वो यहाँ से buy कर सकते हो 30 रुपीज में different colors में यहाँ से डाइन्थेस के plants है जो कि pink shade में आपको बहुत सारे different colors मिल जाते है इनके पास में यह एक plant आपको मिल जाता है 30 रुपीज में और एक seasonal flowering plant है बट समर में भी आपको बहुती बड़ीया सा flowering देगा समर में आपको थोड़ा सा shade वाले अरिया में इसे रखना होगा यह एक बहुती बड़ीया सा permanent flowering plant है बारो मैंने आपको बहुती बड़ीया सा flowering देते रहेगे इसे हम कहते है periwinkle के plants हम इसे सदाफुली भी कहते है यह plant आपको मिल जाता है just in 30 रुपीज यह चमपा का plant है जो कि एक बहुती बड़ीया सा permanent flowering plant है छोटा plant 150 में तो बड़ा वाला 250 में मिलेगा देहलिया की भी plants है इनके पास में जो कि एक seasonal flowering plant है अगर आपको यहां से बाई करते हो तो आपको 250 रुपीज में एक plant मिल जाता है देहलिया के जो flowers होते है वो size में बहुती ज़्यादा बड़े होते है उसके वज़े से जिन किसी लोगों को बड़े flowers पसंद है उनके लिए सबसे best plant है इनके पास में पिटो ने एक भी plants मिल जाते है आपको इस plant में भी बहुती अच्छा सा flowering होता है कम light में रहके भी यह आपको बहुती बड़िया सा flowering देगा यह जो plant है इसको अगर आप direct sunlight में ज़्यादा देर तक रखोगे तो इसको जो पत्ते है वो burn होने के chances होते है करके इसे shade वाले area में रखिए जहाँ पर यह आपको बहुती अच्छे से results देगा जो plant है पॉन्सूट यह plants की varieties है इसमें आपको colors बहुती प्यारे से देखने मिलते है जैसे कि इनके पास में अभी फिलाल में available है pink, red and yellow इन plants के color ऐसे ही अगर आपको maintain करने है तो आपको इनको shade वाले area रखना होगा जहाँ पर इनको अच्छा खासा light भी मिले और direct sunlight न मिले direct sunlight मिलेगा तो इनके पत्ते burn हो सकते हैं इंडोर में रखोगे तो colorful पत्ते इनके green हो सकते हैं इनके पास में flower लगे हुए hanging pots भी है जो कि आपको मिल जाते है just in 150 रुपीज देख सकते हो आपके दिखने में कितने प्यार है दिख रहे हैं यहां से बाई करके आप directly आपके घर पे hang कर सकते हो इनको बहुत ही अच्छे से develop हो चुके ही है यह pitunia plant की varieties है अगर आपके पास में hanging basket है तो आप यह 30 रुपीज में यहां से plant buy करके आपके hanging basket में grow कर सकते हो इनके पास में आपको different varieties के hanging plants भी मिल जाते है जो कि आप buy कर सकते हो 150 रुपीज से यह pennyworth का plant है money plant 50 रुपीज से मिल जाएगा इनके पास में monster plant की भी varieties है जिसे हम broken heart भी कहते है bag में आपको 80 रुपीज में मिल जाता है इनके पास में bedroom में रखने के लिए snake plants भी मिल जाते है जो कि 24 x 7 oxygen producing plant है 120 रुपीज से मिल जाएगे यह भी एक बहुती बढ़िया सा इंडो plant है singonium के plant pot में आपको 80 रुपीज में तो bag में 50 में मिल जाते है इनके पास में आपको जेजे plant की भी varieties मिल जाती है जो कि एक plant आप buy कर सकते हो 150 रुपीज से peace lily के भी plants आप यहाँ से same rate में buy कर सकते हो इनके पास में आपको एगलो निमा plant की बहुत सारी different varieties मिल जाती है जो कि आप 180 रुपीज से यहाँ से buy कर सकते हो यह bamboo pump की रुपीज है जो कि एक completely indoor plant है आपको मिलेगा 150 रुपीज में वो भी pot के साथ यह calathea plant की varieties है यह भी एक बहुत ही बगया से इंडो प्लांट है आपको मिलेगा 150 रुपीज में pot के साथ में इसमें और भी बहुत सारी different varieties है इनके पास में इनके पास में आपको ब्रह्म कमल प्लांट भी मिल जाते है यह देखे 250 रुपीज में pot के साथ इनके पास में aglonema plant की pink वाली varieties भी मिल जाती है दो की 250 रुपीज में एक प्लांट आपको मिल जाती है इनके पास में आपको dracenna plant की भी varieties मिल जाती है यह वाली varieties बहुत ही प्यार रिसी वाराइटी है आपको मिलेगी 150 रुपीज में पीसी लीली की कुछ बड़ी वेराइटीज है जिनको फ्लावरिंग हुआ है आप देख सकते हो ये वाली वेराइटीज आपको मिलेगी 250 रुपीज में ये कम्प्लेटली इंडोर प्लांट है बड़े होने वाले इंडोर प्लांट भी इनके पास में जैसे कि ये मॉस्टेर अ रभर प्लांट की वेराइटीज आपको मिलेगी 250 रुपीज में पौट के साथ रबर प्लांट की भी वेराइटीज है इनके पास में जो की मिल जाती है आपको में आपको शो कर देता हो एनिमल शेप में भी बहुत सारी डिफरेंट वरैटीज है इनके पास में जो कि आप अफोर्डेबल प्राइज में यहां से बाई कर सकते हो इनके आपका सिरामिक पॉट का कलेक्शन आपको अकर पसंद आए तो आप डारेक्टली उनसे कॉंटेक कर सकते हो अधरवाइज अगर आपको एक दो कॉंटिटी बाई करना है तो डारेक्टली उनके नसरे पे आप उनको विजिट कर सकते हो अगर आप ज़्यादा कॉंटिटी बाई करते हो तो आपको home delivery भी मिल जाएगी टेरागोट ने भी इनके पास में decoration purpose के लिए बहुत सारा items है ये वाला जो plant है दुरानता इरेक्टा का plant है आपको मिलेगा 60 रुपीज में outdoor में grow करने के लिए one of the best plant है ये ये वाला lemongrass का plant है आपको मिलेगा 60 रुपीज में पत्री का भी plant है इनके पास में आपको मिल जाता है 25 रुपीज में diabetes के लिए भी plant है इनके पास में insulin का मिलेगा 120 रुपीज में इसी के साथ में इनके पास में croton है 50 रुपीज में विद्दे का plant है 80 रुपीज में इनके पास में आपको अजवाइन का भी plant मिल जाता है, जो कि 25 रुपीज में बाय कर सकते हो, करी पत्यकभी plant है, जो कि आप सेम रेट में बाय कर सकते हो छोटा वला ये के पास में आपको क्रोटान प्लांट की वेराइटीज भी मिल जाती है जैसे कि ये पेटरा क्रोटान आपको मिलेगा 150 रुपीज से सेमी शेड में ग्रो करने के लिए one of the best प्लांट इसमें आपको छोटी बड़ी दोनों वेराइटीज मिल जाती है ड्रेसीना प्लांट आपको मिल जाएगा 60 रुपीज में छोटा वला ये जो प्लांट है ये पारिजात का प्लांट है एक पर्मनन फ्लावरिंग प्लांट है आपको मिलेगा 60 रुपीज में विदाउट पॉट 3-4 फीट का प्लांट है पाम्टरी बहुत ही ज़्यादा healthy condition में इनके पास में अगर किसी को बाय करना है तो वो बाय कर सकते आउटडोर में रखने के लिए इनके पास में विद्धे के प्लांट्स मिल जाते जो कि आउटडोर में बहुत ही अच्छे से ग्रोवत है इनके पास में आपको बोनसाई प्लांट्स की भी विराइटी देखने को मिलती है जैसे कि यह फाइकर्स प्लांट की बोनसाई विराइटी है इनके पास में प्लास्टिक पॉट 20 रुपीज से मिल जाते है प्लांट के सीट्स इनके पास में 25 रुपीज से मिल जाते है अभी दुपका ला रहा है तो इनके पास में मटका भी मिल जाता है आपको अगर नॉर्मल मटके चाहे तो वो भी मिल जाएगे otherwise colorful में भी इनके पास में available है वैसे तो इनके पास में बहुत सारी डिफरेंट वराइटीज है फर्टिलाइजर में लेकिन ये जो देख रहे हो ये थोड़ा सा डिफरेंट फर्टिलाइजर है ये बकरी के वेस्ट से बना हुआ फर्टिलादर है जो कि आपको बहुती रेर देखने मिलेगा मुंबई में कलर्फुल स्टोन्स भी मिल जाते हैं इनके पास में डेकॉरेशन परपस के लिए गार्डन मेकिंग, गार्डन मेंटेनांस इस प्रकार के सभी काम ये करते हैं डिटेल में जानने के लिए मोबाइल नंबर पर उनके कॉंटक कीजिए फ्रेंट्स ये थी अजय नसरी, आई होब कि इनके यहां का कलेक्शन आपको पसंद आया होगा अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सो बाके लोगों भी पता चले इस नसरी के बारे में उपर में जो सरकल दिया उस पे क्लिक कीजिए और फिशेस और प्लांट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सो ऐसे ही कुछ नए-नए वीडियोस देखने के लिए देखते रहिए फिशेस और प्लांट नेक्स वीडियो में मिलेंगे नए नसरी के साथ